अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू माई चैनल आलिया सिलाई कटिंग आज हम सिंपल नेक बनाएंगे लाइनिंग वाली कुर्ती पे और उसके लिए हमने दो इज की वरिप वाली पट्टी काट कर रखी है और कॉट पाइपिंग भी हमने रेडिमेट लाकर रखी है और अब हमने में फैबरिक को लाइनिंग से इस तरह अटेज कर लेना है एक बुट की सिलाई से हमने इसे अटेज कर लेंगे फिर हमने में फैबरिक को लाइनिंग के बराबर इसे कट कर लेना है नेक को नेक के शेप में और हमने कॉट पाइपिंग डोरी वाली पाइपिंग हमने इसके उपर से लगानी है एक बुट के सिलाई बुट के टेंचन से हमने इसे स्टीच कर लेना है और इसे जमाते हुए और फिर छोटे-छोटे कट लगाना है हमें जहां शेप है हमारे नेक का वहां में कट लगाना है पिर हमारी दो-की-चाड़ाई वाली स्काट कर रखी थी इसके ऊपर यह साइट से नहीं लेना है यह साइट से हमने इसे स्टीच करते हैं ए एक बुट के सिलाई पर से हमें से स्टीच करना है और यह जहां हमारी नोक आ रही है गले का सेंटर आ रहा है वहाँ पर एक चुटी एक छोटी सी पलेट लेकर हमें नोक बनाना है गले की शेप में और फिर सामने के तरफ पल्टा कर हमने दूसरे तरफ गले के एंड तक हमने स्टीज नहीं हैं इसकी वजह से हमारे जो का पाइपिंग की वज़े से हमें को चुपती है या जलन होती है यह कपड़े के वज़े से वह पैक हो जाएगी और हमें वह चुबेगी नहीं और हमें पहने में भी कमपटेबल लगेगी तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और फिर हमने जो पट्टी लगाई है इसके ओपर छोटे-छोटे जगा-जगा कट लगा कर सामने की साइड में हमने पल्टा देना है दीखिए हमारी कॉड़ पाइपिंग इस तरह से बाहर निकल कर आएगी और पैक हो जाएगी पीछे की साइड में और फिर हमने इसे फोल्ड करते हुए से स्टीच कर लेना है सामने की साइड से इस तरह हमने नेक को फिनिशिंग से नेक के शेप में पल्टाते हुए से स्टीच कर लेना है और पाइपिंग उपर उभारते हुए में से स्टीच करेंगे इस तरह के नेक के वीडियो आपको आई बटन में देखने के लिए मिल जाएंगे फिर से हमारा ये नेक का सेंटर आ गया है जो नोख है हमारे गले की तो उसके अंदर हमने सुई रखनी है और फिर सामने की तरफ पल्टा कर उसे फिर से स्टीच करना है ये एक तरीका मैंने बताया आपको डोरी पाइपिंग फिक्स करके बिठाने का तो आपको ये वीडियो कैसे लगा आप जरूर कमेंट में हमें बताईए कि हमने ये तरीका आपको आसान लगा है या नहीं देखिए हमारा इनेक इस तरह कुछ दिख रहा है ये कॉर्ट आपका वीडियो देखने का शुक्रिया धन्यावाद